और अब बात कर लेते हैं यहाँ से अब खाद्य तेलों की। तो खाद्य तेलों में देख रहे हैं कि अब सरकार का आज एक और फैसला आया है कि जो सरकार है अब चावल के भूसी का जो तेल है उसके उत्पादन को बढ़ाने पर जोर दे रही है। यानी कि जो सरकार है जो चावल की भूसी का तेल होता है जिसे राइस ब्रांड भी कहा जाता है, सरकार उसके उत्पादन बढ़ाने पर जोर दे रही है। अब सरकार कह रही है कि इससे आयात में निर्भरता कम होगी। अब वो कैसे कम होगी, इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। हम देखते हैं कि जैसे कि फार्मास्यूटिकल्स में, जैसे फार्मा में साबुन बनाने की हुई, ब्यूटी प्रोडक्ट्स हुए, डिटर्जेंट्स हुए, इन इंडस्ट्रीज़ में, इन उद्योगों में काफ़ी बड़े पैमाने पर ताड़ी के तेल का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि पाम oil, पाम तेल का। तो उसका आयात भी भारत बड़े पैमाने पर करता है विदेशों से, खास करके मलेशिया और इंडोनेशिया से। अब बाहर थोड़ी भी घटबढ़ होती है तो भारत में खाद्य तेल की कीमतें बहुत तेज हो जाती हैं और इसका असर किसानों की आय पर और उपभोक्ताओं पर पड़ता है, जो बीच में जो कालाबाजारी करने वाले बैठे हैं उन पर नहीं पड़ता है। तो इसको कंट्रोल में करने के लिए सरकार ने ये फैसला लिया है कि चावल की भूसी का तेल का उत्पादन बढ़ाया जाएगा, जिससे कि पाम के तेल को रिप्लेस किया जा सके। चावल का भूसी का जो तेल है, सरकार चाहती है वो ताड़ी के तेल की जगह ले ले, पाम तेल की जगह ले ले, जिसकी वजह से जिन इंडस्ट्रीज़ में ये यूज़ किया जाता है उन इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किया जाने लगेगा और सरकार को इसका आयात ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। तो आयात पर निर्भरता कहीं ना कहीं देखा जाए तो कम भी होगी। और दूसरा, चावल का जो प्रोडक्शन है भारत में अच्छा खासा होता है। भारत प्रोडक्शन अपनी घरेलू डिमांड के साथ साथ निर्यात भी करता है। इतना चावल होता है भारत के अंदर, इतना अच्छा पैमाने पर अनाज होता है। और इसके लिए केंद्र सरकार ने राज्यों को उनकी मिलों के क्षमता के अनुसार अपनी पूरी क्षमता का पूरी क्षमता पर चलने का आदेश भी दिया है कि 11 लाख मैट्रिक टन अभी इसकी उत्पादन हो रहा है चावल के भूसी के तेल का, जबकि जो क्षमता का आकलन किया है सरकार ने वो 18 लाख टन का किया है। तो सरकार भी कहीं ना कहीं चाहती है कि उपभोक्ताओं को कहीं ना कहीं राहत मिले महंगे खाद्य तेलों से और किसानों को भी आय ठीक-ठाक मिले, क्योंकि जो किसान है अगर आयात पर निर्भरता कम होगी तो किसानों की जो घरेलू उपज होगी, जो किसान उगा रहे हैं, सरकार उसको अच्छे दाम पर खरीद पाएगी। और बाहर विदेशों में जो घटबढ़ होती है तेल की, सरकार, किसान और उपभोक्ता है सभी सारे के सारे इसी उठापटक से, खाद्य तेलों की उठापटक से, बढ़ती कीमतों से कहीं ना कहीं बच पाएंगे। तो धीरे-धीरे करके सरकार कोशिश कर रही है। इससे भी पहले सरकार काफ़ी कदम उठा चुकी है खाद्य तेलों की कीमतों को कम करने के लिए, और सरकार का जो प्रयास है वो अभी भी लगातार जारी ही है।